नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने चैनल IAS VISION में। सो, आज हम लोग बात करने वाले हैं thirty first of August 2021, the date that embarked the withdrawal, complete withdrawal of US troops from Afghanistan. Afghanistan से कंप्लीटली यूएस ट्रूप्स ने विड्रॉ कर लिया है। Complete control of Kabul airport Afghanistan forces के अंडर आ चुका है, Taliban फोर्सेस के अंडर आ चुका है। और इस दिन को आज अफगान ऑफिशियल्स ने, Taliban ऑफिशियल्स ने टू बी वेरी एग्जैक्ट, आज़ादी का दिन कहा है कि after 20 years, 20 long years of struggle, finally हमें आज आज़ादी मिल चुकी है। उन्होंने ऐसा कहा। यूएस ट्रूप्स का विड्रॉल, विड्रॉल ये तो नहीं कहना चाहिए कि पीसफुल रहा, बट आज के दिन कोई इंसिडेंट्स यूएस के ट्रूप्स के अगेंस्ट नहीं रहे। बहरहाल जो ये घटना है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है हिस्ट्री में, because जो अनफुलफिल्ड प्रोमिसेस थे, जो एक, एक प्लानिंग के तहत, एक, एक टारगेट के तहत यूएस ने इन्वेड किया था Afghanistan को, आज वो चैप्टर फिनिश हुआ यूएस की तरफ से। Taliban बहुत खुश है, ऑफ कोर्स कंट्रोल उसके पास है। अब देखना यह है कि आगे आने वाले समय में किस तरीके से Taliban अपना रूल एस्टेब्लिश करता है और लोगों के you know human rights क्या रहते हैं, विमेन्स को स्पेशली किस तरीके से वो लोग ऑप्रेस करते हैं या फिर ट्रीट करते हैं, क्या करते हैं, ये देखने वाली बात रही और किस हद तक करते हैं। Because उन्होंने तो ये कहा है कि women will be given rights under the Sharia law, Islamic law. अब देखना यह है कि वो उसका एक्सट्रीम इंटरप्रिटेशन करते हैं या फिर they are going to be moderate this time. But अगर हम एक्सपर्ट्स की माने, और मेरा भी ओपिनियन यही है कि Taliban वही है, but this Taliban has learned the art of diplomacy. अब इनको आर्ट ऑफ डिप्लोमेसी आ चुकी है। खैर, तो इनके ऑफिशियल ने कहा कि हम लोग यूएसए एंड पूरे वर्ल्ड के साथ एक अच्छा रिलेशन एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, एक अच्छा रिलेशन मेंटेन करना चाहते हैं। हम नहीं चाहते कि रिलेशन सावर हो, खराब हो या कोई भी प्रॉब्लम्स रहे। तो उसके लिए हम सारी कंट्रीज को इनवाइट करते हैं कि अपने एम्बेसीज एस्टेब्लिश करें, डिप्लोमेटिक रिलेशंस हमारे साथ रखें और उसको अबेंडन करके ना जाएं, ऐसा उन्होंने कहा।
बट प्रॉब्लम यह है कि Taliban एक ऑर्गेनाइज्ड हायरार्किकल सिस्टम पे नहीं चलता, काफी डिसऑर्गेनाइजेशन है वहां पे और हायरार्की सेट नहीं, इवन जो ऑफिशियल्स हैं कौन किसकी बात मान रहा है और ग्राउंड पे जो लड़ाके हैं, जो मिलिटेंट्स हैं, वो किसकी बात मान रहा है, ये उस पर डिपेंड करता है। तो आइडियोलॉजी की यहाँ पे एक्चुअली एक वॉर थी। खैर, तो हुआ ये कि अब विड्रॉल हो चुका है। यूएस का स्टैंड जो है वो ये है कि हम लोग पहले एनालिसिस करेंगे, पहले हम लोग इसको देखेंगे कि किस तरीके से Taliban हैंडल करता है, उनका हैंडलिंग क्राइटेरिया क्या है और वो किस तरीके से आगे प्रोसीड कर रहे हैं धीरे धीरे अपनी गवर्नमेंट को लेके, किस तरीके से अपना रूल एस्टैब्लिश कर रहे हैं। देन हम लोग लेजिटिमेसी को प्रमोट करेंगे या फिर लेजिटिमेसी दे सकते हैं Taliban को। तो Taliban भी एक तरीके से अभी एक अग्नि परीक्षा में है, बिकॉज कहीं ना कहीं if they want the world to welcome them तो उनको भी अपना एक ग्रिट दिखाना होगा। लेकिन जो ग्राउंड रिपोर्ट्स हैं, जो वेरियस सोर्सेज से पहुंच रही हैं पूरी दुनिया तक, उससे ऐसा कहीं भी दूर दूर तक देखने को मिलता नहीं है। और यही एक बहुत बड़ा इशू है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जिसे कहते हैं, वो आज Taliban इम्पोज कर रहा है अफगान नेशनल्स के ऊपर। जो लोग छोड़ के जाना चाहते हैं country, they are being denied, they are being withheld. तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जो कि सामने निकल के आ रहा है। अब यूएस ने भी ये क्लियर कर दिया है कि वो लोग अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस, अपने डिप्लोमेटिक टाइज खत्म नहीं करेंगे, बट वो अपने डिप्लोमेटिक ऑपरेशंस Afghanistan से कैरी आउट नहीं करेंगे। A new chapter will be written, as in their words, उनके शब्दों में, a new chapter will be written and that chapter will be organized. उन्होंने अपना बेसिकली डिप्लोमेटिक ऑफिस शिफ्ट कर लिया है कतर में। सो कतर, दोहा, कतर, यहां से ये लोग अपना डिप्लोमेटिक ऑपरेशंस को कैरी फॉरवर्ड करेंगे। वो नया बेस है एज ऑफ नाउ। तो स्टोरी ऐसी डेवलप हुई है। और रिसेंट में जो आईएसआईएस के, आईएसआईएस खुरासान, मैंने इस पे एक वीडियो भी बनाया है जिसको जाके आप देखें जरूर, वहां पे आपको काफी इंफॉर्मेशन मिलेगी। आईएसआईएस खुरासान, उसकी आइडियोलॉजी और Taliban के साथ उसके क्या इंपैक्ट्स रहेंगे इंडिया के ऊपर, वो उस थ्रेट के अंदर अगर Taliban को देखा जाए तो कई सारी गवर्नमेंट्स, कई सारे world leaders, they are legitimizing, they are trying to legitimize and they are trying to say कि अगर आईएसआईएस के अंडर चला गया तो थ्रेट है, otherwise this Taliban looks good, let's evaluate it, पहले हम लोग इसका इवैल्यूएशन करते हैं।
वो थ्रेट एक अलग लूमिंग थ्रेट है सबके ऊपर। हालांकि उसके रिगार्डिंग यूएनएससी, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, जिसकी अध्यक्षता आज 31 अगस्त 2021 तक भारत के पास थी, है इनफैक्ट जब ये वीडियो बन रहा है, तो वहां पे एक रेजोल्यूशन निकाला गया था जिसमें 13 कंट्रीज ने वोट किया कि Afghanistan के टेरिटरी को टेररिस्ट ऑपरेशंस के लिए यूज नहीं किया जाएगा। अफगान ग्रुप्स, इससे एक बहुत बड़ा बवाल भी हुआ था कि Taliban शब्द को निकाल के अफगान ग्रुप्स किया गया था, मतलब कि वर्ल्ड अब कहीं ना कहीं Taliban को एज अ टेररिस्ट ग्रुप नहीं कंसिडर कर रहा है। सुब्रमण्यम स्वामी ने भी एक ट्वीट किया था। तो ये एक आ, कहें कि डिप्लोमेटिक टाइज बनाने की कोशिश चल रही है। तो उसमें रेजोल्यूशन में क्लियर है कि अफगान ग्रुप्स, अफगान ग्रुप्स में Taliban स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है। अभी से पहले तक Taliban को हमेशा आ, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल करार दिया जाता था कि दे आर प्रमोटिंग, वो लोग प्रमोट कर रहे हैं अफगान टेरिटरी को, Afghanistan लैंड को to be used as terrorist activities और टेररिस्ट ट्रेनिंग कैंप्स वहां चल रहे हैं। तो अब कहीं ना कहीं उसको डिस्कार्ड किया गया। खैर 13 कंट्रीज में ने उस पे एग्रीमेंट के साथ हस्ताक्षर किए, वोट किया और उसको पास किया गया, जबकि चाइना और रशिया इन्होंने विदहेल्ड कर लिया, इन्होंने एब्सटेन किया, इन्होंने कहा वी आर नॉट वोटिंग। तो ये कहीं ना कहीं एक रिलेशनशिप दिखाता है between China as well as our you know Taliban. तो रशिया के तो अपने इंटरेस्ट हैं, बिकॉज उसको पता है कि Afghanistan का जियोग्राफिकल लोकेशन बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कंट्रीज उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान एकदम बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं एंड उसके जस्ट बाद रशिया है। तो अगर रिलेशन खराब होते हैं तो उसका इफेक्ट इन कंट्रीज में भी पड़ेगा, they are Islamic countries, and उसका इफेक्ट इन टर्न रशिया को लॉन्ग टर्म में अपने टेरिटरीज के आसपास दिख सकता है। That is why Russia is kind of right now as of now pro Taliban, but abstaining है और फूंक फूंक के कदम रख रही है रशिया, ये कह सकते हैं। लेकिन चाइना का स्टैंड काफी ज्यादा प्रोएक्टिव टुवर्ड्स Taliban लगता है। उसका इंटरेस्ट भी है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, तो उसके तहत जो ये प्रोजेक्ट है इनका सिल्क रूट को रिवाइव करने का, वो पास हो भी रहा है वहां से। एंड चाइना मिडिल ईस्ट में थ्रू Afghanistan अपना प्रेजेंस <coughs> दिखाना चाहता है, they want to show their presence.
So that is why they are pro Taliban. तो इन्होंने एब्सटेन किया, तो एब्सटेनिंग के ये रीजंस थे। बट बहरहाल ये रेजोल्यूशन यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में पास हुआ है कि the territory of Taliban, sorry Afghanistan will not be used, इसको यूज नहीं किया जाएगा as a ground for terrorist activities, या किसी भी नेशन के अगेंस्ट टेररिस्ट अटैक्स के लिए Afghanistan की सॉइल को यूज नहीं किया जाएगा। तो ये फाइनल स्टेटस है। वहां की जनता, Afghanistan के नागरिक, उनका क्या होना है, उनके साथ कैसा ट्रीटमेंट होगा, उनके ह्यूमन राइट्स का क्या होगा, ये सब आने, आगे आने वाले समय में पता चलेगा। लेकिन ये आज का दिन 20 साल के अमेरिकी अनप्रॉमिस्ड और failed promises, to be exact, failed promises की कहानी को बयां करता हुआ ये चैप्टर समाप्त होता है। ये उस फेलियर को दर्शाता है कि जो बाइडन रिजीम ने 13 अमेरिकी ट्रूप्स, 180 अफगान नेशनल्स की मृत्यु के साथ विड्रॉल किया। ये हमेशा एक उनके दामन पे दाग की तरह रहने वाला है। अब इसको लेके पूरी दुनिया और स्पेशली अमेरिका किस तरीके से अपना रुख रखते हैं, ये आगे आने वाला समय बताएगा। और भारत आईएसआईएस के लूमिंग थ्रेट को कैसे डील करता है, यह भी भविष्य के गर्भ में ही है। बहरहाल मैं आपसे इजाजत लेता हूं। ये खबर आप तक पहुंचानी थी। हर एक पहलू को मैंने आ, कवर करने की कोशिश की। वीडियो कैसा लगा जरूर इसको कमेंट्स में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पॉलिटी सीरीज चल ही रही है और Indian politics, Indian polity system, constitution of India, इन सब के बारे में आपको वहां पे पता चलेगा। लेक्चर्स डेली अपलोड हो रहे हैं। सवा एक पौने पाँच और एक पौने छह बजे का समय है। दिल खोल के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड कमेंट जरूर करें। Thank you so much. मिलते हैं। जय हिंद।